तो कैसे हो आई साब Reliance Jio लेकर आया आप सभी लोगों के लिए Jio Postpaid प्लस जहां पर बैतर सेवाएं वो देने की कोशिस आप सभी लोगों करेगा अब देखो Reliance Jio का जो Postpaid फिल्ड है वो उतना जादा नहीं Postpaid जो सेक्शन है वो बहुत छोटा सा है बहुत से कम कंजूमर्स है Jio Postpaid में ऐसे में Airtel और Vodafone Idea अभी भी Reliance Jio से बहुत आगे है Postpaid के मामल में ऐसे में Reliance Jio चाहता है कि Postpaid के फिल्ड में वो आगे जाए Postpaid ज्यादा कंज्मर्स उसके पास भी हो अब ऐसे में Jio Postpaid प्लस लेकर यहां पर Reliance Jio आ चुका है जहां पर टूडल 5 प्लान पेस्ट किये गया और इन सारे प्लांस में आपको बहतर सिवाई यहां पर दिये जाए Jio का सारा Apps का मिल जाएगा आपको जहां पर आप Unlimited Movies वगरा देख पाओगे इतने सारे चानल लाइप देख पाओगे जो नॉर्मल Jio यूजर्स को मिलता है वो सारे की सारे आपको मिलेंगे प्लस आपको Amazon Prime, Netflix और Hotstar VIP भी मिलेगा बस इतना है नहीं आपको First Ever In-Flight Connectivity मिलने वाला है, All Over World Wi-Fi Calling मिलने वाला है, International Calls आप कर पाओगे इंडिया से 50 पैसे परती मिनट के दर से, International Roaming आपको मिल जाता है एक रुपे परती मिनट के दर से, उसके बाद आपको यहाँ पर जब आप दुबई या फिर US में रहोगे तो आपको वहाँ पर Unlimited Voice Call और Unlimited Date आपको द SIM Card भी आपको मिल जाता है, जहाँ पर आप अपना connection, अपने family, अपने friend के साथ share कर सकते हो, जहाँ पर आपको family plan के साथ extra SIM Card मिल जाता है, चले जानते हैं इन सारे plans के बारे में, detail में, सबसे पहला plan जियो पोश्पेट प्लस का आता है, 399 रुपे में, जहाँ पर आपको 75 GB का data मिलेगा, और यहाँ पर आपको Netflix, Amazon Prime और Hotstar VIP जो सारे plans के साथ मिलता है, वो भी मिलेगा, इसके बाद आपको यहाँ पर unlimited voice call, unlimited SMS मिलेगा, और साथ साथ इस plan का validity, अभी तक आपको किसी ने नहीं बताया होगा, यह जो जितने भी सारे plans हैं, इन सारे के validity जो होने वाले हैं, व अगर मानों आप एक महने में 75 GB यूज नहीं कर पाते हो, तो वो data आपका store हो जाएगा, आप मानों हर महने थोड़े तो आपका data बच जाता है, तो वो data आप maximum 200 GB तक rollover यहाँ पर कर पाओगे, इसके बाद जियो पोस्टमेट प्लस में आपको 599 का plan देखने को मिल जाता है जहाँ पर आपको 100 GB का data मिलेगा, 100 GB का data के साथ यह plan आता है, unlimited voice call, unlimited SMS मिलेगा, सभी plans में आपको Amazon Prime, Netflix और Hotster VIP मिल जाएगा, यहाँ पर आपको एक additional SIM card मिल जाता है, family plan के साथ एक extra SIM card मिलेगा, उसके लिए आपको कोई भी extra पैसे नहीं देने पड़ेंगे, वहाँ पर आपको क आपको 200 GB का data roll over मिलेगा, और यहाँ पर unlimited voice call, unlimited SMS, Amazon Prime, Netflix और Hotster VIP का subscription मिल जाता है, इसके बाद Jio Postpate Plus में आपको 900 GB वाल प्लान देखने को मिलता है, जहाँ आपको 200 GB का data मिलेगा, 500 GB का data roll over option आपको यहाँ पर मिल जाता है, शाथ शाथ आपको यहाँ पर unlimited voice call वगरा सब चीज मि मिलेगा, तीन additional SIM card मिल जाते हैं family plans के साथ, तो अच्छी बात है, और यहाँ पर भी आपको Netflix और Hotster VIP, Jio का तो मिलेगा, और शाथ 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 यहाँ पर आपको Amazon Prime का subscription देखने को मिल जाता है, जो सारे plans में है, सारे plans की validating यहाँ पर 28 दिनों की है, इसके बाद Jio Postpate Plus में 14 GB का data मिलेगा, और शाथ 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 यहाँ पर आपको unlimited voice call, unlimited SMS मिल जाएगा, 500 GB का data roll over option मिलता है, और यह plan जो लोग बिदेश यात्रा करते हैं, उनके लिए बहतर है, क्योंकि यह जब भी आप यहाँ पर US और UAE जाओगे, तो वहाँ पर आपको unlimited voice call और unlimited data का option मिल जाता है, 14 प्लान में, तो आपके लिए बहतर option होगा, अगर आप मानो UAE जा रहे हो, दुबई जा रहे हो, या फिर आप अमरिका वेगरा जा रहे हो, तो ऐसे में क्या होगा, कि इस प्लान के साथ 14.99 वाला प्लान अगर लेते हो post rate plus में, तो आपके लिए बहतर option हो सकता है, मानो आप कुछ दिन वाइ स्टे करने वाले हो, तो ऐसे में आपके लिए एक बहतर प्लान, जियो post rate plus के तरफ से ये हो सकता है, तो दोस्तों ये था जियो post rate plus प्लान, जहां पर आपको बहुत सारे benefits मिल जाता है, सारे प्लान की validity 28 दिनों की है, और आपको कहीं भी इसका validity mention नहीं होग इस वज़े से मुझे थोड़ा time लगा इस वीडियो को लाने में, तो दोस्तों उमीद करता हूँ आज की वीडियो अच्छा लगा होगा, अगर अच्छा लगता तो एक लाक से जरूर देना, अच्छा नहीं लगता, तो dislike देना, बट बताओ यार क्या अच्छा नहीं लग जो